यहाल प्रेक रविवार देशाम गुरूगराँ के कई Yap लाकों में इंद्रदेवता जल बरसाते रहे, लेकिन ब्जेपी के ने नेता अपनी अपनी विधानसभाव में गरजते रहे आपको इस खबर में दिखाएंगे कि गुरगाव विधान सभा में बीजेपी नेताओं ने भारी बरसात के बीच भी लोगों के बीच कैसे दिया भाशन और लोगों ने कैसे ब्याज समेथ उनको लोटाया है अपना प्यार नमस्कार मैं हूँ सुने लिया आदव और आप देख रहे हैं गुरुगराम नियूज रविवार शाम गुरुगराम में बरसात हुई इंद्र देवता जमकर बरसे लेकिन इस दोरान गुरुगराम की जनता अपने चहेते नेताओं पर प्यार बरसाते रहे यह प्यार बरसा है गुरुगाम विधान सभा से बीजेपी के नेता जील शर्मा पर जील शर्मा ने रविवार शाम गुरुगराम के गांधी नगर इलाके में एक जनसभा को सम्मोदित किया विधान सभा चुनाओ नस्दीक है इसलिए अभी से बीजेपी के नेता शुरू कर दिया लेकिन भारी बरसात के बीच भी ना तो वहां से नेताजी डिगे और ना ही उनकी जनता जो उनसे प्यार करती है वो टस से मस हुए इंदर देवता जल बरसाते रहे और जील शर्मा स्टेज से गरजते रहे वो बताते रहे कि कैसे वो जनता के काम आने वाले स जील शर्मा ने कहा है कि उन्होंने बिना किसी पद के ही गुरुगराम के जनता का भला किया है चतिस बिरादरी के लोग उन्हें प्यार करते हैं उनकी लाखों बहने हैं लाखों भाई हैं लाखों बड़े बुजर्ग हैं और यही प्यार उनको आगे आने वाले विधान चुनाओं में ना केवल बीजेपी से टिकट दिलाएगा बलकि गुर्गाव विधान सभा से एक लाक से जादा वोटों से वो जीत कर आएंगे और फिर पूरे पूर जोर तरीके से वो गुर्गाव विधान सभा के निवासियों के विकास कारे कर आएंगे पिछा अच्छा लगा है जो लोगों के लिए काम किये हैं और आगे भी मेरी पार्टी मुझे टिकेट देगी और मैं टिकेट प्रांच करने के बाद अभी तो लोगों की टिकेट मांग रहा हूं ताकि जनता की अवाज भगवान की अवाज बनके मेरे अधिकारिया और मेरे नेत्रतों के सामने पहुँचे और नेत्रतों भी इस बात को सोचे कि भी भीगती बारिस में भी लोग बाग इतना जोश है तो मुझे लगता है कि 2014 में पार्टी ने मैंने टिकेट मांगा हम दो जोई आदमी थे एक को मिल गया उजे नहीं मिला नियम बनाया आदेश दिये मैंने काम किया उनको जिताने का काम किया 2019 में भी टिकेट मांगी दूसरे एक भाई को दे दी उसको जिताने का काम किया अब मैं केवल एक बात कह रहा हूं मेरी पार्टी से कि भाई इतना वरिस् अतने लाकों भाई हैं और मेरे पिता तुल बुजर्ग वह भी लाकों की सिंख्या मेरे विशे में सोच रहा है गंबीरता से सोच रहा है तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि पार्टी टिकेट देगी और मैं यहां से अपने भाई बंदू बहन और अपने बुजर्गों और युवाओं के सन्हय और प्यार आसिरवाद से विदानसवा पोचूंगा और जो गुड़गावन अपिक्षा की है ऐसा इमांदार विधाय मैंने अपने जीवन में इमांदारी को धारण किया है अच्छा सब का सवागत करना सब का सम्मान करना मेरे जीवन में मैंने दे सरकार में काम मिले वह पूर्ण किये मैंने सिद्ध करके दिखाया कि किस परकार से घाटे की संस्ता को भी मैं उपर बियारी स्क्रोड के लाब में ला सकता हूं जहां वेजा वहां विजेश्री करा सकता हूं तो ऐसा कारेकरता सेंक्रन को मिला हुआ है और जिसको सबस्ता का जो सबसे पहले ताना बाना गुड़गाव में बुना वो जीयल शर्मा ने बुना रहा आज तक बदस्पूर जा रही है तो मैं कम सकम एक लाग से उपर वोटों से जिता के भाजपागोई सीट दे दूगा और केवल और के मातर इस दम पे दूगा कि आपने दे मौनसून में गुरुगराम में इंदरदेव तो खूब बरस रहे हैं खूब प्रसन है बीजेपी के नेता भी इस बरसात में गरज रहे हैं लेकिन इनकी असल प्यास तब बुझेगी जब बीजेपी भी इंदरदेव की तरह इन नेताओं पर बरसेगी इस खबर के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर दीजेगा साथे साथ आप इस खबर को जरूर शेयर कीजेगा ताकि सभी लोगों तक सही जानकारी सही समय पर पहुँच पाए नमस्कार व्योगोचचचर